हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका मेरे चैनल में। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी रेमेडी जिसको देखकर आप बिल्कुल दंग रह जाएंगे और इसको जब आप बनाएंगे तो आपकी जो समस्याएं हैं वो सारी ख़त्म हो जाएंगी। तो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बालों की रेमेडी जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। तो वीडियो में एंड तक बने रहना, इससे आपके बालों की जो सारी समस्याएं हैं वो ख़त्म होंगी। तो वीडियो को स्किप मत करना, पूरा एंड तक देखना। इसको जब आप यूज़ करेंगे तो आपको पता लगेगा कि आपके जो बाल हैं वो कितने सिल्की और शाइनी हो चुके हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर लिया है फ्रेश एलोवेरा। तो जो मैं ये बालों की रेसिपी बना रही हूँ, बालों के लिए जो रेसिपी बना रही हूँ यानी कि रेमेडी जो बना रही हूँ, इसमें आपको फ्रेश एलोवेरा लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और जो आपको पता है कि बरसात का सीज़न चल रहा है तो इसमें क्या होता है, जो हेयर फॉल है वो सबसे ज़्यादा होता है। तो इस बरसात के सीज़न में आपको अपने बालों का बहुत ही ख्याल और बहुत ही चीज़ों को करना पड़ता है, तो इस बात का आप ध्यान ज़रूर दें, आप अपने बालों को सुरक्षित रखें। तो ये देखिए जो एलोवेरा है उसको मैंने अच्छे से काट लिया है, आप देख सकते हैं। तो ये अच्छे से कट गया। अब हमें लेना है मिक्सी का जार और जो कटा हुआ एलोवेरा है उसको हम इस मिक्सी के जार में डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, इस रेमेडी को जब आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो बालों की समस्याएं हैं वो सारी जड़ से ख़त्म होगी। तो एक बार आप इसको ज़रूर अप्लाई करना। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने ली है करी लीव्स, तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है हमारे बालों के लिए। तो इसको आप ज़रूर ज़रूर इस्तेमाल करें। इसमें से कोई भी चीज़ आपको स्किप नहीं करना है, सारी चीज़ें ही इंपॉर्टेंट हैं। तो ये देखिए जो करी लीव्स है उसको भी हम इसमें डाल देंगे। तो बस जो सारी करी लीव्स हैं वो हम इसमें डालने के बाद अब आपको क्या करना है, इसको हम अच्छे से सभी चीज़ों को आपको अच्छे से धोने के बाद ही इसमें डालना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर लिया है चुकंदर यानी कि बीट रूट, इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो आपको पता होगा ये सारी चीज़ें नेचुरल हैं और नेचुरल ही तरीके से हमारे बालों में काम करेंगी और इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे। हो सके तो आप बाहर जाकर जो ट्रीटमेंट करवाते हैं अपने बालों में उसको बंद ज़रूर करें, क्योंकि उससे आपके बालों को बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है। सिर्फ वो चीज़ें कुछ टाइम के लिए ही अच्छी होती हैं और बाकी चीज़ में वो ख़राब कर देती है हमारे बालों को। तो जितना हो सके आप केमिकल से बचें और आपकी रसोई में जो चीज़ें मौजूद होती हैं उन्हीं चीज़ों से आप अपने बालों के लिए रेमेडी बना सकते हैं। तो ये देखिए इसको सारी चीज़ों को अच्छे से पीस लिया। अब जो इसका रस निकलेगा उसको आपको अच्छे से छान लेना है। इस रस को आपको अच्छे से निकाल लेना है।
तो जब आप इस रेमेडी को लगाकर अपने बालों में इस्तेमाल करेंगे तो सच बता रही हूँ फ्रेंड्स, आप खुद चौंक जाएंगे जब आप इसको इस्तेमाल करेंगे। अगर आप इसको हफ्ते में एक से दो बार भी यूज़ करेंगे तो आपके जो बालों का झड़ना टूटना है वो सारी पूरी तरह से बंद हो जाएगा। तो ये जो जूस है वो हमारा बनकर रेडी है। बस हो सके तो आप इसमें विटामिन ई का कैप्सूल डाल लें, इससे आपके बालों को बहुत अच्छी सिल्की एंड शाइनिंग मिलेगी। तो पर यहाँ पर मैंने कोकोनट ऑयल डाला है। आप देख सकते हैं जो भी मैंने यहाँ पर चीज़ें डाली हैं वो सारी ही नेचुरल चीज़ें हैं, यानी कि coconut oil, beetroot, curry leaves and aloe vera. ये सारी चीज़ें आपको आपके किचन में मिलेंगी। तो ये जो रेमेडी है वो हमारी बनकर तैयार है लगाने के लिए। तो हो सके तो आप इसको ज़रूर आजमाना और एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना, तो इसका रिजल्ट आपको खुद मिलेगा। और जब आप इसको इस्तेमाल कर लेंगे तो आप खुद चौंक जाएंगे कि आपके बाल कितने सुंदर शाइनी और टूटना और झड़ना सारे बंद हो चुके हैं। तो हो सके तो इसको इस्तेमाल ज़रूर करना। तो चलिए, जब तक कि आप इस रेमेडी को जल्दी से जाकर बनाइए और फिर मैं आपको मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ और एक न्यू वीडियो के साथ। तो ये देखिए, इसको लगाने के बाद आपको दो से तीन घंटे बाद अपने बालों को अच्छे से धो लेना है।